नमस्कार दोस्तों, आज हम न्यू ट्रेन का जानकारी देने वाले हैं जो बाबा धाम देवघर हमसफर एक्सप्रेस जो आनंद विहार टर्मिनल से मधेपुर जंक्शन झारखंड से चलती है। आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल के सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करें। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। आनंद विहार से झारखंड मधेपुर जंक्शन जाने वाली ट्रेन हमसफर एक्सप्रेस सप्ताह में एक दिन चलती है जो सोमवार से चलती है। नंबर है डबल टू फोर सिक्स ज़ीरो। यह सोमवार को आनंद विहार से मधुपुर झारखंड के लिए रवाना होती है। सोलह घंटा के चालीस मिनट में ये अपनी दूरी तय करती है। ये ट्रेन बारह सौ छत्तीस किलोमीटर को तय करती है। इस ट्रेन को स्पीड चौहत्तर किलोमीटर पर आवर है। इस train Humsafar express third AC और स्लीपर क्लास के कोच है इसमें। आनंद विहार और झारखंड के बीच कौन कौन सा स्टेशन आता है, सभी स्टेशन का टाइम टेबल बताएंगे और स्टेशन का नाम क्या है, सभी आपको जानकारी देंगे। Humsafar express आनंद विहार से बारह बजकर पैंतालीस पैंतालीस मिनट में चलती है दो नंबर प्लेटफार्म से। जो दूसरा स्टेशन है कानपुर सेंट्रल उत्तर प्रदेश में, जो कि पाँच बजकर पैंतीस मिनट में पहुंचती है और पाँच बजकर चालीस मिनट में वहाँ से रवाना हो जाती है। यहाँ पे पाँच मिनट के स्टॉप है। उसके बाद प्रयागराज स्टेशन पहुंचती है। शाम को सात बजकर पैंतालीस मिनट में पहुंचती है और सात बजकर सैंतालीस मिनट में चल देती है। इसका स्टॉपेज है दो मिनट का। ट्रेन चार नंबर प्लेटफॉर्म पर आती है प्रयागराज में। उसके बाद है स्टॉपेज दीनदयाल उपाध्याय जंक्शन पर दस बजकर दो मिनट में पहुंचती है और दस बजकर बारह मिनट में रवाना हो जाती है। फिर नेक्स्ट स्टॉपेज है बिहार के बक्सर जंक्शन, जो ग्यारह बजकर तेरह मिनट में पहुंचती है और ग्यारह बजकर पंद्रह मिनट में वहां से रवाना हो जाती है। यहाँ पे दो मिनट के स्टॉपेज है। इसके बाद बिहार के आरा जंक्शन पर पहुंचती है। रात कर ग्यारह बजकर तिरपन मिनट पहुंचती है और ग्यारह बजकर पचपन मिनट में रवाना हो जाती है। नेक्स्ट स्टॉपेज है पटना बिहार, जो बारह बजकर पचास मिनट में पहुंचती है और एक बजे रवाना हो जाती है। यहाँ पे दस मिनट का स्टॉपेज है। उसके बाद मोकामा बिहार पहुंचती है रात के एक बजकर अंठावन मिनट पे और रात के एक दो बजे रवाना हो जाती है।
नेक्स्ट स्टॉपेज है किउल बिहार। रात के दो बजकर तीस मिनट में पहुंचती है और रात के दो बज के बत्तीस मिनट में वहां से रवाना हो जाती है। यहाँ पे दो मिनट के स्टॉपेज है। तो पाँच नंबर प्लेटफॉर्म पे आती है। आखिरी स्टेशन है झाझा बिहार। सुबह चार बजकर पाँच मिनट में पहुंचती है और चार बजकर दस मिनट में रवाना हो जाती है। बाद है नेक्स्ट स्टॉपेज जसीडीह। सुबह चार बजकर बयालीस मिनट में पहुंचती है और चार बजकर चौवालीस मिनट में यहाँ से रवाना हो जाती है। यहाँ पे दो मिनट के स्टॉपेज है। जो आखिरी स्टॉपेज है मधुपुर, जो कि आनंद विहार से लास्ट मधुपुर जंक्शन पे अपना तय हमसफ़र पूरा करती है, जो उसका सुबह का टाइम है पाँच बजकर पच्चीस मिनट। एक नंबर प्लेटफॉर्म पर यह ट्रेन पहुंचती है। चलिए हमसफ़र ट्रेन का पूरा दूरी तय यहीं पे समाप्त होता है। मेरे चैनल पर नए तो चैनल के सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करें। जय हिंद।